सवाल है। उसमें से पहला सवाल जो है, वो गवर्नमेंट के साथ साथ बाकी सेक्टर के सब्सक्राइबर के लिए भी लागू होता है। इसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ। मेरे सैलरी से जो एनपीएस की कटौती होती है, उससे जुड़े टैक्स बेनिफिट के बारे में बताइए।
एज अ गवर्नमेंट सब्सक्राइबर आप एनपीएस के कंट्रीब्यूशन के लिए दो तरह के टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। एक, जो आपका सैलरी से जो कटौती होती है, आपका कंट्रीब्यूशन जो एनपीएस में निवेश होता है, वो आप income tax section 80 C C D one के तहत आप उसका टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि ये टैक्स बेनिफिट ओवरऑल सीलिंग जो 1.5 लाख है, इसके अंदर ही आता है। अभी आप सबको तो पता ही होगा कि 1.5 लाख के अंदर बाकी सारे भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस होते हैं, यानी कि L I C, P P F, P F. तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये होता है कि 1.5 लाख जो लिमिट है, जो टैक्स बेनिफिट का लिमिट है, वो एग्जॉस्ट हो जाता है। तो इस स्थिति में आप एडिशनल आपका जो एनपीएस कंट्रीब्यूशन जो सैलरी से कटा हुआ है, वो आप income tax section eighty C C D one B के अंतर्गत क्लेम कर सकते हैं। एज पर दिस सेक्शन आप 50,000 तक का एडिशनल बेनिफिट एनपीएस में निवेश करके ले सकते हैं।
सर, अगला सवाल भी टैक्स के लिए।